Hello friends, आज हम छत्तीस साइज़ लाइनिंग कमीज़ की कटिंग सीखेंगे। तो सबसे पहले हम मेजरमेंट जान लेते हैं। तो कमीज़ की लंबाई है चालीस इंच, तीरा है तेरह इंच, इसकी बस्ट है थर्टी सिक्स इंच और इसकी वेस्ट है थर्टी थ्री इंच, हिप है फोर्टी इंच और आर्मोल है इसका साढ़े आठ, बाजू की लंबाई है आठ इंच और बॉटम है साढ़े दस इंच। गला इसका आगे का सात है पीछे का साढ़े आठ। तो चलिए सबसे पहले मेजरमेंट लगाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जो दबा दें, जिससे आपको मेरी वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये है वर्क वाला, ये फैब्रिक है। देखिए इसके अंदर फ्रंट में इसका ऐसे सीक्वेंस का वर्क है और इसमें ये देखिए गोटा लगा हुआ है और ये इसका बैक है जो कि प्लेन है। तो ये है इसकी लाइनिंग। तो सबसे पहले हम लाइनिंग को फोल्ड करके इस पर हम मेजरमेंट लगाएंगे। तो इसको हम साइड कर देते हैं पहले। अब इसको लाइनिंग को हम साइज़ के हिसाब से हम इसे फोल्ड करेंगे। जैसे कि हमारा साइज़ है 36 इंच और हिप है इसकी 40, तो 40 इंच हमारा ज़्यादा है, तो 40 इंच का वन फोर्थ लेंगे तो हो जाएगा 10 और उसमें 2 प्लस कर देंगे तो हो जाएगा 12 इंच। तो इसको 12 इंच में हम ये देखिए इस तरह से हम इसे फोल्ड कर देंगे। तो देखिए यहाँ से हम देखेंगे, देखिए हमारा 12 इंच आ रहा है, ये इस तरह से हम इसे फोल्ड कर देंगे 12 इंच पर, इधर से इधर तक पूरा फोल्ड कर देंगे। और अब इसकी हम मेजरमेंट लगाएंगे। ये इस तरफ हमारा देखिए ओपन साइड है, ये देखिए ओपन साइड है, और इस तरफ हमारा ये, ये देखिए बंद साइड है। यहाँ से हमारा फोल्ड साइड है और यहाँ से हमारा ओपन साइड है। अब हम मेजरमेंट लगाएंगे। तो सबसे पहले हम लगाएंगे तीरे का निशान। तीरा है हमारा तेरह इंच, तो उसका हाफ हो गया साढ़े छः इंच। तो ये देखिए हमने साढ़े छः इंच भी हमने यहाँ से निशान लगाना है। ये देखिए अब हम यहाँ से आर्मल की गहराई लेंगे, तो इसको हम लेंगे छः इंच, क्योंकि मीडियम साइज़ है तो हम इसको छः पे ही हम इसे रखेंगे। ये देखिए यहाँ से हमने छः इंच लिया और इसको हमने इस तरह से हमने बॉक्स बना देना है। अब इस जगह से हम लेंगे बस्ट का निशान। बस्ट है हमारी थर्टी सिक्स इंच, तो थर्टी सिक्स का वन फोर्थ हो गया नाइन इंच। तो पहले यहाँ से ले, इस जगह से हम मेज़र करेंगे। यहाँ से देखिए इस तरह मेजरमेंट लगाएंगे, यहाँ से लेंगे नाइन इंच, पहले नाइन इंच पर हम निशान लगा देंगे और फिर इसमें टू इंच हम इसमें मार्जिन रखेंगे। जो सिलाई मार्जिन होगा वो टू इंच होगा, तो ये इलेवन इंच पे हमारा निशान लग जाएगा। इसको हम ऐसे सीधा कर देंगे। अब हम यहाँ से ये हमारा जो है, ये देखिए इस जगह से हम कमर का नाप लेंगे। तो कमर के अंदर जो हम नाप लेंगे वो है हमारा फोर्टीन इंच। तो यहाँ से ऐसे रखेंगे इसको, देखो फीते को, तो फोर्टीन हाफ कर देंगे, आधा इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा। तो यहाँ फोर्टीन हाफ लगा देंगे यहाँ पे निशान। अब है देखिए, अब हम यहाँ से हम कमर का निशान लगाएंगे। कमर है हमारी थर्टी थ्री इंच, तो उसका वन फोर्थ हो गया सवा आठ इंच। तो ऐसे यहाँ से निशान लगाएंगे सवा आठ पे। ये देखिए यह सवा आठ आ गया, सवा आठ पे हम यहाँ से निशान लगा देंगे।
और वैसे ही इसमें भी दो इंच की हम इसमें मार्जिन रखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, तो हम ये नाप रखते हैं, वो हम लूजिंग हम इसमें हमारी इसमें ऐड है। अगर हमने बॉडी से नाप ले आते हैं तो उसमें हमें लूजिंग ऐड रखनी होती है। कमीज़ का जब नाप लेते हैं तो हमें उसमें लूजिंग ऐड नहीं करनी होती, क्योंकि हमारे कमीज़ में उसमें पहले से ही उसमें हमारी लूजिंग ऐड होती है। अब हम लगाएंगे हिप का निशान, तो यहीं से लेंगे, देखिए ऐसे तीरे से निशान लगाएंगे यहीं से। हिप है हमारी ट्वेंटी वन पर, तो ट्वेंटी वन पर निशान लगा देंगे। अब है हिप हमारी फोर्टी इंच, तो फोर्टी का वन फोर्थ हो गया टेन इंच। तो यहाँ से लेंगे, देखिए फोल्ड साइड से लेना है, जो भी हमने मेज़र करना है फोल्ड साइड से करना है। तो यहाँ से निशान लगाएंगे हम टेन इंच पर, और फिर यहाँ पर भी हमें मार्जिन देना है, दो इंच का हमें यहाँ पे आगे मार्जिन देना है, जो कि हो गया ट्वेल्व इंच। इसलिए मैं हमने इसे ट्वेल्व पे हमने इसे फोल्ड किया था। देखिए फ्रेंड्स, बस्ट साइज़ में और वेस्ट साइज़ में और हिप साइज़, इन तीनों में हमें दो दो इंच का मार्जिन देना होता है, जो कि हमारा कमीज़ के अंदर रहता है। ये हमें मार्जिन इसलिए लेना होता है कि कभी हमें कमीज़ टाइट हो जाए तो हम इसमें से खोल के इसको हम यूज़ कर सकें। तो अब हम इसकी शेप लेंगे। तो देखिए शेप कैसे लेनी है, यहाँ से हम इसको थोड़ा सीधा रखेंगे ऐसे, और फिर हम इसको यहाँ से इस तरह हम इसको निशान लगाएंगे। ये हमारा इस तरह से हमारा शेप आएगी, कर्व आएगा, हल्का सा हमारा कर्व आएगा। अब यहाँ से हमें गले का नाप लेना है। ये बुकरम वाला बनेगा, लेकिन इसलिए मैं आपको सिर्फ आपको ड्रॉ करके दिखा रही हूँ, क्योंकि मुझे बुकरम वाला गला बनाना है, तो मैं इसको उस पर ही बनाऊँगी, कमीज़ पर ही बनाऊँगी। लेकिन इसके लिए मेजर आपको मेजरमेंट बताती हूँ आपको। यहाँ से हम पौने तीन पर हम निशान लगाएंगे, क्योंकि मीडियम साइज है ये, तो ढाई और पौने तीन के बीच में हम इसे इसकी चौड़ाई लेते हैं। आगे से हम रखेंगे सात इंच, तो हम यहाँ पर साढ़े सात पर देखिए निशान लगाएंगे, आधा इंच हमारी कंधी में चला जाएगा। और ऐसे ही इस जगह से भी हम पौने तीन पे, ढाई और पौने तीन के बीच में हम ले सकते हैं, और इसको आपस में मिला देंगे इस तरह, इस तरह मिला देंगे हम आपस। और यहाँ से एक इंच की हम इसमें गोलाई देंगे, जैसे हम आर्मोल में गोलाई देते हैं ठीक वैसे ही हमने इसमें गोलाई देनी है। ये देखिए इस तरह से हमने इसमें गोलाई देनी है। अब ये कंधे की तरफ से हमें इसे थोड़ा सा डाउन करना है, तकरीबन आधा इंच। ये देखिए ये हम इसे डाउन कर देंगे इस तरह। अब यहाँ आर्मोल का लेना है निशान, तो ये फ्रंट का और बैक का हम इकट्ठा निकाल रहे हैं, तो हमें दोनों ही इसमें आर्मोल का निशान लगाना है। तो जो फ्रंट का होता है वो होता है एक इंच पर ऐसे, तो पहले फ्रंट का निशान लगा देंगे इस तरह और इसको ऐसे मिला देंगे। अब निकालेंगे बैक का, तो यहीं से हम इसमें डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे, ये देखिए यहाँ पर, और इसको भी हम इसको ऐसे मिला देंगे। ये हमारा बैक का हो गया और ये हमारा फ्रंट का हो गया। जो कटिंग करेंगे वो हम बैक पे कट, कटिंग करेंगे और फिर इसका आगे का एक पोर्शन निकाल के फिर हम इसकी फ्रंट की ये वाली शेप भी कटिंग कर देंगे। अब जो हमारा हिप साइज़ है वही हमारा बॉटम साइज़ होता है, वही हमारा घेरा होता है। तो हिप साइज़ हमारी टेन थी, तो यहाँ से भी हम इसमें टेन पे निशान लगा देंगे।
और इस फिर इसमें भी हमने दो इंच की, ये देखिए दो इंच हमने इसमें चाक मोड़ने के लिए रखेंगे और इसको हम सीधा कर देंगे फुटे की मदद से, इस तरह सीधा कर देंगे। अब हम इसकी बाहर बाहर से पहले कटिंग करेंगे, यहाँ से कटिंग करेंगे और फिर इसका अंदर का पीस निकाल के फिर हम इसे अंदर वाली कटिंग करेंगे जो फ्रंट की कटिंग होगी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कमीज़ की कटिंग हो गई। अब हम इसकी एक जो अंदर वाला पीस है इसको बाहर कर देंगे। ये बैक पीस को हम निकाल लेंगे ऐसे करके, ये देखिए इसको निकाल के हम पहले बाहर कर देंगे। अब हम इसकी अंदर की कटिंग कर देंगे। ये हमारी देखिए अंदर की कटिंग होगी। गला हम इस पर नहीं काटेंगे क्योंकि गला हमें बुकरम वाला बनाना है। अब हम मेन फैब्रिक लेंगे और उस पर इसको बिछाकर हम उसको काटेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा फ्रंट है। तो देखिए इसको ऐसे करके हम इसको उल्टा करेंगे पहले इस तरह और इसको अच्छे से जमा देंगे, पहले अच्छे से सेट कर देंगे इस तरह। ये हमारी फ्रंट की लाइनिंग थी तो इसको ऐसे रखेंगे। देखिए इतना जो पोर्शन है ये हमारा फोल्ड हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह हम लाइनिंग को हम फैब्रिक को बिछाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह लाइनिंग को हम मेन फैब्रिक को बिछाएंगे। एक पैर का हम मार्जिन देंगे और हम बार बार से इसकी एक पैर छोड़ते हुए कटिंग कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने फ्रंट का काट लिया, इसको फोल्ड कर देंगे। अब बैक को बिछाएंगे लंबाई में, इसी तरह हम बिछाएंगे लंबाई में। देखिए देखिए फ्रेंड्स, ये हमने इसको देखिए हमने बैक को भी हमने देखो ट्वेल्व इंच पे हमने इसे देखिए, ये देखिए ट्वेल्व इंच हमने मोड़ दिया, इसको फोल्ड कर दिया नीचे तक ऐसे करके। ये हमारा फोल्ड साइड है और ये हमारा ओपन साइड है और जो ये हमारा पोर्शन है इस पोर्शन से बचे पोर्शन से हम इसकी बाजू निकालेंगे। तो इसको ऐसे फोल्ड करके देखिए अब इस पर इसको हम बैक रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको ऐसे देखिए बिछा लिया। फोल्ड साइड ये हमारा मेन फैब्रिक है, ऐसे इसमें फोल्ड साइड से हमने इसको लाइनिंग को इसके ऊपर रखा, ये देखिए ऐसे, और एक पैर छोड़ते हुए जैसे हमने फ्रंट की कटिंग की थी वैसे ही हमने इसकी बैक की एक पैर छोड़ते हुए यहाँ से पूरे में कटिंग कर देनी है। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा बैक भी कट गया। इसको हम फोल्ड कर रख देंगे देखिए ऐसे। तो देखिए ये हमारी बाजू का कपड़ा साइड से बचा है, तो इसको हमने ऐसे देखिए बाजू में हमारी लाइनिंग नहीं लगेगी तो इसको हम डायरेक्ट काटेंगे। इसको ऐसे फोल्ड करेंगे एक बार, ये देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर एक बार और करेंगे फोल्ड, ये फोर फोल्ड हो गया। तो ऐसे हम इस पर निशान लगा देंगे ऊपर नीचे, देखिए ऐसे सीधे का निशान लगा देंगे और ऐसे यहाँ पे भी हम सीधे का इसका निशान लगा देंगे। अब यहाँ से हम इसमें दो इंच का निशान लगाएंगे बॉटम मोड़ने का, डेढ़ से आप दो इंच ले सकते हैं। तो ऐसे यहाँ पर निशान लगाएंगे।
ये हमने दो इंच पर निशान लगाया और इसको हमने सीधा कर देना है ऐसे। ये यहाँ हमारी बॉटम उड़ जाएगी। तो अब यहाँ से हम लेंगे लंबाई का निशान। तो बाजू की लंबाई हमारी आठ इंच है, तो यहाँ हमने देखिए यहाँ पे आठ इंच लंबा निशान लगा दिया। अब यहाँ से इस जगह से हम तीन इंच नीचे हम इसकी आर्मोल की गोलाई का निशान लगा देंगे और इसको भी हम यहाँ से सीधा कर देंगे। ये हमने आर्मोल की गहराई का निशान लगा दिया। अब बॉटम का निशान लगा, बॉटम हमारी साढ़े दस है तो उसका आधा हो गया सवा पाँच, तो हमने यहाँ पे सवा पाँच पे निशान लगा दिया। अब आर्मोल है हमारा साढ़े आठ इंच, तो यहाँ पे हम इसको आधा इंच लेस करके आठ इंच पे निशान लगाएंगे। तो ऐसे तिरछा करते हुए ये देखिए ऐसे ये आठ इंच आया, ये देखिए आठ इंच आया, यहाँ पे आठ इंच पे हमने इसको निशान को लगा दिया। अब इसको हमने इससे मिला देना है। ये देखिए बॉटम से यहाँ से हम इसको देखिए मार्जिन रख देंगे अंदर। अब ये इस जगह से हम गोलाई देंगे। तो देखिए दो इंच तक हमने सीधा रखना है, ऐसे करके दो से ढाई इंच आप सीधा रख सकते हैं यहाँ पे। अब यहाँ से हम इसको ऐसे उठाते हुए इससे मिला देंगे। ये देखिए ऐसे करते हुए इसे मिला देंगे। अब यहाँ से इसकी बाहर बाहर से देखिए कटिंग करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा फ्रंट हो गया और ये हमारा बैक हो गया, लाइनिंग और मेन फैब्रिक। ये भी देखिए लाइनिंग और मेन फैब्रिक, और ये हमारी बाजू, बाजू हमारे हमारी लाइनिंग नहीं लगेगी। इस तरह हमारे लाइनिंग वाले कमीज़ की कटिंग कंप्लीट होती है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।